जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने क्या कहा है, a sum of rupees 12,000 deposit at compound interest become double after 5 year, how much will it be after 20 year. यानी एग्जामिनर ने क्या कहा है कि एक अमाउंट है, माना कि वो अमाउंट जो है वो 100 रुपये है, और एग्जामिनर कह रहा है कि अगले 5 साल में वो 100 रुपये जो है ना वो 200 रुपये बन जाते हैं। ठीक है, कह रहा है कि फिर उससे अगले 5 साल में वो कितने बन जाएंगे आपके, वो 400 रुपये बन जाएंगे। फिर उससे अगले 5 साल में वो कितने हो जाएंगे आपके, वो 800 रुपये हो जाएंगे। उसके अगले 5 साल में 8 का कितना, 1600 रुपये हो जाएंगे ये आपके, ये हो जाएंगे। तो ये 5 10 15 20, तो अगले 20 साल में अमाउंट इतना हो जाएगा। बट एग्जामिनर जो अमाउंट दिया है वो मुझे कितना दे रखा है आपका, 12,000 रुपये दे रखा है। तो इसे किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको, इसको आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 120 से। 120 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 120 से आप इसे मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आपका अमाउंट आ जाएगा। तो 16 दूनी 32 और ये आपका 16, तो वाई 192000, यानी कि आपका ऑप्शन जो डी है वो इस क्वेश्चन का करेक्ट होगा। एक बार फिर देखते हैं कि ये हुआ कैसे, जरा देखते, देखते हैं इसको एक बार। चलिए, अगर मेरे को 12 रुपये माना कि भाई 12,000 था, 12 रुपये मैंने माना कि भाई मेरा अमाउंट था, तो 1 प्लस का आर बटे में 100 की पावर में मैंने 5 रखा तो ये अमाउंट होना चाहिए डबल, यानी कि 12 का डबल कितना हो जाएगा आपका 24 रुपये। तो इसको सॉल्व करूंगा तो मैं 1 प्लस का आर बटे में 100 की पावर 5 का जो वैल्यू है वो 2 आ गई। अब एग्जामिनर ने क्या कहा कि 12 रुपये जो है 1 प्लस में आर बटे में 100 की पावर कितना है आपका 20, ये अपने का क्या होता है 12x टाइम हो जाता है। एग्जामिनर ने कहा है माना कि वो 12x टाइम हो जाता है। तो इसे सोल्व किया मैंने, इसको सोल्व किया, इसे सोल्व किया तो ये देखा मैंने कि ये मेरे पास में कितना है आपके 1 प्लस आर की पावर 20। तो ये पाँच पाँच के फैक्टर में तोड़ लेता हूँ समझाने के लिए आपको। 1 प्लस का आर बटे में 100 रखने को तो मैं डायरेक्ट रख दूंगा, ये मेरे पास 5 आ जाएगा। फिर मैंने इसे रखा 1 प्लस का आर बटे में 100, ये मेरे पास 5 रखा। फिर इंटू में 1 प्लस का आर बटे में 100 की पावर 5 रखा, इंटू में 1 प्लस में आर की पावर आर बटे में 100 की पावर 5 रखा, इसकल टू में क्या होगा एक्स हो गया। ये 1 2 3 4 इनकी सबके बेस सेम है, पावर मेरी इनकी ऐड हो जाएगी, तो 5 10 15 और 20 20 के इक्विवेलेंट हो जाएगा, क्योंकि इसकी वैल्यू मेरे पास ये है तो इसकी जगह 2 रखूंगा, इसकी जगह 2 रखूंगा, इसकी जगह 2 रखूंगा, इसकी जगह 2, यानी कि ये 2, ये 2, ये 2 और ये 2, इन सबको जब मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरे पास 16 आएगा। बट एग्जामिनर कह रहा है कि ये किसके साथ मल्टीप्लाई करना है, 12 के साथ मल्टीप्लाई, इससे 12 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये 190 आपका कितना आएगा 192।
सोलह क्या नाम है, छः दूनी बारह, छः दूनी बारह और आपका दो एकम दो, ठीक है, दो दो, वन नाइन्टी टू, यानी कि वन नाइन्टी टू और ये तीन जीरो मैं यहाँ पे लगा लूँ कि मैंने लगाई थी, यानी कि आंसर जो आएगा वो one nine two triple zero आएगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।